नमस्कार दोस्तों, नमस्ते राजस्तान की इस विशेश कड़ी में आपका स्वागत है कोरोना महामारी के कारण स्कूलों में समय से पहले ही समर वेकेशन्स हो गए है हर साल नए शेक्षिक सत्र की शुरुआत एक एपरल से होती है लेकिन इस साल कोरोना वाइरस की महामारी के चलते पूरे देश में लॉकडाउन है इस वज़े से शेक्षिक सत्र अभी तक शुरू नहीं किया जा सका है ऐसे में स्कूलों में पढ़ने वाले विद्यारतियों की पढ़ाई का नुकसान ना हो इसलिए जादतर स्कूल्स द्वारा e-learning प्लाटफॉर्म बनाए गए है स्कूलों नहीं बच्चों की पढ़ाई बादित ना हो इसलिए वर्चूल क्लासेज और ओनलाइन पढ़ाई का सहरा लिया है स्कूल्स, ओनलाइन एप्स और वाटसेप ग्रुप के जरिए बच्चों की पढ़ाई करवा रहे है e-learning प्लाटफॉर्म के जरिए टीचर्स हर स्टूडेंट को कोर्स से सम्मन्देश शेक्षिक सामगरी और एसाइन्मेंट पोस्ट कर रहे है ओर्लाइन क्लासेज सही धरंग से इस्टल सकें इसलिए जूम एप, गूगल क्लासरूम और शीशा जैसे अप्लिकेशन का इस्तिमाल किया जा रहे है साथी स्कूल वेबसाइट पर सभी क्लासेज के अनुसार यूट्यूब लिंक भी अप्लोड किया जा रहे है यहां तक की प्रिंसिपल भी शिक्षकों से वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरीए रोज मीटिंग कर रहे है जादत स्कूल ने पढ़ाई के लिए एक टैंटेबल बनाया है जहां हर दिन दो सब्जेट्स की क्लासेज होती है वही वाटसेप ग्रुप में बच्चों को PPT और PDF फॉर्मेट में स्टडी मेटिरल दिये जा रहे है बच्चों को मेल के माध्यम से वरक्शीट भेजी जा रही है जिससे बच्चों ने अपना काम करना शुरू कर दिया है कई स्कूलों ने विद्यार्तियों का साइन्मेंट ऑनलाइन ही जमा करने को कहा है मानव संसादन विकास मंत्राले ने कहा है कि लॉकडाउन की वज़े से चात्र ऑनलाइन प्लैटफॉर्मों पर आकर पढ़ाई कर रहे है अब ऑनलाइन माध्यम से पढ़ाई करने वाले चात्रों की पहुँच में तीन गुना व्रिद्धी हो गई है शैक्षेक सत्र पिछड जाने की अशंका से परिशान स्कूलों के प्रभंदन के लिए ऑनलाइन शिक्षण संकट मोचक साबित हो रहा है अब ऑनलाइन शिक्षण साब्ड़ाईन